दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं train ka ticket अपने मोबाइल से हम कैसे चेक करें। आज इसके बारे में पूरा प्रोसेस बताया जाएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो like, subscribe, share and comment जरूर करिएगा। बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। जैसे ही प्ले स्टोर ओपन करिएगा आपको ऊपर सर्च बॉक्स देखने को मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च बॉक्स आपको देखने को मिल जाएगा और बस इसी सर्च बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करिएगा, जैसे क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना होगा आई एक्स आई जी ओ, इतना लिख के आपको सर्च कर देना है। जैसे सर्च करिएगा आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको इसको इंस्टॉल कर लीजिए, जैसे मेरे में पहले से इंस्टॉल है, आप इंस्टॉल करके ओपन कर लीजिएगा। जैसे आप ओपन करिएगा आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। थोड़ा वेट करना पड़ेगा, पहली बार अगर आप ओपन कर रहे हैं थोड़ा वेट करना पड़ेगा, जैसे कि एक दो सेकंड, पाँच सेकंड। इसके बाद देख सकते हैं आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और आई एक्स आई जी ओ का ऑप्शन और ट्रेन बन के छप आ जाएगा। फिर यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको कोई अगर पॉपअप शो करेगा तो यहाँ पे आपका ऑप्शन मिलेगा कट का, आपको यहाँ से कट करके इसको कट कर देना है। फिर आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका लैंग्वेज होगा उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद नीचे आपको एक कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा और इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको अब देखने को मिल जाएगा मोबाइल नंबर, जैसे कि आप देख सकते हैं इंटर मोबाइल नंबर। फिर उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा कंटिन्यू, आपको एक मोबाइल नंबर फिल करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए मोबाइल नंबर फिल कर लेते हैं। आपको जो भी आपके पास मोबाइल नंबर रहेगा वही आप फिल करिएगा और मोबाइल नंबर जैसे फिल करिएगा आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको अलाउड कर अलाउ कर देना है, ऑटोमेटिक ये ओटीपी आपको ले लेगा। और इसके बाद यहाँ से एक नीचे आपको भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अलाउ, यहाँ से आपको अलाउ करके एंटर हो जाना है। जैसे ही हो जाएगा यहाँ पे भी अलाउ कर दीजिएगा। अलाउ का ऑप्शन जितना भी आएगा आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पे करिएगा, देखिए सर्च ट्रेन का ऑप्शन दे रहा है, आपको सर्च ट्रेन पे क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद आपको कुछ पॉपअप शो देगा, आपको कहीं भी क्लिक कर सकते हैं, वो धीरे धीरे दो तीन बार में ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे कई सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं। आज हम पूरी सर्विसेज की बात करने वाले हैं, वीडियो को पूरा कंप्लीट आपको देखना होगा। इसके लिए आपको पूरा सर्विस के बारे में आज नॉलेज देने वाले हैं। देखिए पहला आपको मिल जाएगा रनिंग स्टेटस। चलिए रनिंग स्टेटस के बारे में समझ लेते हैं। जैसे कि अगर हम कहीं हमको जाना है और ट्रेन मेरा कहाँ पहुँचा है, कितना लेट है, तो हम इस रनिंग स्टेटस पे क्लिक करके हम अपना ट्रेन का रनिंग स्टेटस चेक कर सकते हैं कि रन ट्रेन कहाँ पहुँची है और कितनी लेट है। जैसे कि हम उस पर क्लिक किए, यहाँ पे आपको स्टेशन नंबर, स्टेशन नाम डालना होगा। जैसे कि आप ऊपर देख सकते हैं कि नाम आ रहा है, लेकिन आप वहाँ भी आप डाल सकते हैं। आपको जहाँ से जहाँ तक का सर्च करना वो करिएगा, ट्रेन नंबर डालिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ऐसा कुछ इंटरफेस आया जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना। दो ट्रेन दिखाई दे रहा है, किसी भी ट्रेन पे क्लिक करिएगा जिसका आपको चेक करना है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका स्टेटस शो कर देगा। ये ट्रेन आपको तीन घंटा कुछ, दो घंटा कुछ मिनट लेट है, आप ऐसे आपको पूरा स्टेटस दिखा देगा। फिर आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद देखिए दूसरा स्टेटस आपको दूसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा पी एन आर, देख सकते हैं पी एन आर स्टेटस, आपको पी एन आर स्टेटस। अब इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसमें क्या चेक करना है, जैसे हम जब टिकट बुक करते हैं तो हमको टेन डिजिट का पी एन आर नंबर मिलता है। मान लीजिए मेरा टिकट वेटिंग है तो हम कैसे चेक करेंगे कंफर्म हुआ कि नहीं, यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद बैक आ जाते हैं। अब देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ट्रेन बाय नेम या नंबर। अब इस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करिएगा तो कुछ ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। नहीं, आपको एक सीट अवेलेबिलिटी और स्टेशन स्टेटस और कोच पोजीशन, चार ऑप्शन मिलता है। हम एक एक के बारे में बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं ट्रेन बाय नेम या नंबर। आपको इस पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको ट्रेन नंबर डालना है। अगर आपको ट्रेन नंबर पता है तो ट्रेन नंबर डालिएगा, नहीं ट्रेन नाम से डाल के सर्च कर लेना है। सर्च करिएगा, फिर ट्रेन नंबर आ जाएगा, ट्रेन पे क्लिक करिएगा, फिर कुछ ऐसा आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सुविधाएँ, कई ऑप्शन दे रहा है। जैसे कि हम आपको आज पूरा डिटेल में बात करने वाले। देखिए जो आप जहाँ से जाने वाले हैं वो स्टेशन, जहाँ तक जाने वाले हैं ये वो स्टेशन। नीचे आपको देखिए क्लास का ऑप्शन दे रहा है, जैसे आपको स्लीपर, जनरल, अरे थर्ड एसी, आपको कोटा दिखाई दे रहा है। अब देखिए आपको स्टेशन सेलेक्ट कर लेना, उसके बाद आपको यहाँ पे क्लास सेलेक्ट करना है। जैसे कि जो भी आपका क्लास होगा, स्लीपर में जाना चाहते हैं कि थर्ड एसी में या सेकेंड एसी में, जिस पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको यहाँ पे कोटा का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको कोटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो आपको कोटा वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे जनरल, तत्काल, प्रीमियम तत्काल, लेडीज़, जो भी आपको सीट चाहिए जिस तरीके का, यहाँ पे वो सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है सीट अवेलेबिलिटी, आपको सीट अवेलेबिलिटी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर करिएगा देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पे ट्रेन का स्टेटस दिखा दे रहा है। आपको ट्रेन थोड़ा वेट करना पड़ेगा और ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। देख सकते हैं आपको इस महीने में सब वेटिंग दिखा रहा है। अब आपको अगर नेक्स्ट जाना है अगले महीने में तो यहीं से आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पे नेक्स्ट का, आपको इसी पे नेक्स्ट कर देना है तो अगले महीने का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे भी आपको बस वेटिंग ही दिखा रहा है तो इस ट्रेन में टिकट आपको मिल नहीं सकता। और इसके लिए फिर आपको हम चलिए ऊपर से बैक कर देते हैं, आपको अगले स्टेप के बारे में बताते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे बैक हो जा रहे हैं। बैक होने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सीट अवेलेबिलिटी, दूसरा नंबर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करिएगा देखिए आपको एक स्टेशन का नाम आ रहा है, वहाँ भी जो आप जहाँ से जाना चाहते हैं वो नाम डालिएगा और जहाँ तक जाना चाहते हैं आपको टू में जहाँ जाना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम नई दिल्ली जाना चाहते हैं, भदोही टू नई दिल्ली, तो हम यहाँ पे सर्च कर लिए। इसका नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डेट, आपको यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लेना है जिस डेट को आप जाना चाहते हैं।
डेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। देख सकते हैं आपको पहले ही ऑप्शन दिखा दे रहा है available filing fast few seats, ये आपको पहले ही दिखा दे रहा है। आपको उस हिसाब से देखिए अवेलेबल, अगर हरा रहेगा टिक तो अवेलेबल, पीला ब्लू फाइलिंग टेस्ट और फ्यू सीट्स, इस तरीके से आपको दिखा दे रहा है। उस तरीके से आप सेट कर लीजिएगा अपना डेट जो भी आपका रहेगा सेलेक्ट करके आपको बस सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप कोई भी एक डेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, मान लीजिए हम एक डेमो दिखा रहे हैं तो आपको सेलेक्ट कर लेते हैं कोई भी एक डेट। चलिए हम डेट सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, मान लीजिए हम और कुछ सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए कुछ और स्टेशन का नाम लिख लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम प्रयागराज लिख लिए, प्रयागराज से हम नई दिल्ली जाना चाहते हैं, डेट सेलेक्ट कर लेना आपको। अब डेट जो भी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, मान लीजिए बारह तारीख ही सेलेक्ट कर लिए, आपको सर्च पे क्लिक कर देना। जैसे करिएगा कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आपका ट्रेन नाम और सीट में कितना सीट है, एसी में कितना है, स्लीपर में कितना है, पूरा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं स्लीपर में चार सौ रुपये टिकट लगेगा, आर ए सी है। इस ट्रेन में आपको थर्ड ए सी में इतना सीट है। और ऐसे करके आप जिस ट्रेन में जाना चाहते हैं, हम नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको ढेर सारी ट्रेन मिल जाएंगी। आप जिस ट्रेन से जाना चाहते हैं, जिस ट्रेन में आपको सुविधा रहेगा, देखिए ट्रेन नंबर यहाँ पे लिखा रहेगा, ट्रेन नाम, और यहाँ पे सीट जैसे स्लीपर है तो थर्ड एसी है, उसके बगल में फिर तत्काल थर्ड एसी है, ऐसे करके आपको ऑप्शन लिखा रहेगा। आपको जितना सीट अवेलेबल रहेगा यहाँ पे आपको दिखा देगा। इसके बाद आप नीचे आ सकते हैं, अगर आपको जिस ट्रेन से सुविधा रहेगा उस ट्रेन से आप सेलेक्ट करिएगा यहाँ पे, और सेलेक्ट करके आप चेक कर सकते हैं। देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन अगर डब्ल्यू एल लिखा है तो मतलब वेटिंग चल रहा है, और जितना नंबर लिखा है उतना वेटिंग लिस्ट चल रहा है। जैसे आप देख सकते हैं स्लीपर में वेटिंग लिस्ट सेवन दिखा रहा है तो इसमें वेटिंग लिस्ट है। आपको नीचे चले आना है, कुछ में आपको कुछ नहीं दिखाएगा तो आपको वहाँ पे देखिए टैप करना है। जैसे कि ये देख सकते हैं यहाँ पे, अब इस पर कुछ नहीं दिखा रहा तो आपको रिफ्रेश कर देना है। उस पर एक बार टैप करिएगा, आपका उसका पूरा ऑप्शन खुल के आ जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं कितने तारीख को अवेलेबल है, कितने को वेटिंग है, सब ऑप्शन दिखाई दे देगा। चलिए इसके बाद हम आपको अब ये यहाँ से देख लिए, अब आपको यहाँ बैक के ऑप्शन पे क्लिक करना है और बैक आ जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। जैसे कि आप एकदम बैक आ जाइएगा, यहाँ पे देखिए अब आपको एक स्टेशन आप देखने को मिलेगा स्टेशन स्टेटस। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, उस पर क्लिक करिएगा तो आप इस पर जैसे ही क्लिक करिएगा, आप स्टेशन का नाम डाल दीजिएगा, ट्रेन जहाँ पे आपको जाना है वहाँ का नाम डाल दीजिएगा, सर्च ट्रेन पे क्लिक करना है। जैसे आप नाम डालिएगा, मान लीजिए हमको नई दिल्ली जाना है, एक डेमो दिखा रहे हैं, हमको जाना है नहीं, सर्च ट्रेन पे क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं सर्च ट्रेन पे जैसे ही क्लिक करिएगा ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब कोई भी आप ट्रेन सेलेक्ट कर लीजिएगा, दो ट्रेन दिखा रहा है यहाँ से, तो दो ट्रेन किसी भी ट्रेन आपको जिससे जाना है उस पर सेलेक्ट करके क्लिक कर देना है।
जैसे इस क्लिक करिएगा आपको पूरा उसका स्टेटस शो कर देगा। जैसे मान लीजिए इस पर क्लिक कर लिए, दो सौ ट्रेन दिखा रहा है आपको, एक पे इस पर सेलेक्ट कर लिए काशी विश्वनाथ पे। अब इस पर देख सकते हैं ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा, आपका ट्रेन दिखा देगा। फिर से बैक आ जाना, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब यहाँ पे देखिए आपको एक ये मेन बात आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कोच पोजीशन। अब मान लीजिए कि आप टिकट बुक कर लिए हैं तो आपको एस सेवन है, एस सिक्स है, एट है, एस एट है, तो कहाँ लगेगा, आपको ये दिक्कत होता है। तो आप यहाँ कोच पोजीशन में जाइएगा, ट्रेन नंबर या सर्च करिएगा या ट्रेन नाम जो भी डाल के सर्च करना है, ट्रेन नंबर आ जाएगा, क्लिक करिएगा। जैसे क्लिक करिएगा कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको देखना है, देखिए आपको पहले सीट नंबर आ जाएगा पूरा स्लीपर क्लास करके। नीचे आपको देखिए नीचे का ऑप्शन आपको देखने को मिल जा रहा है, ट्रेन छपा हुआ है। यहाँ पे आपको ट्रेन छपा हुआ है, वो कोच पोजीशन है कि कितना नंबर सीट कहाँ लगेगा ट्रेन में। देखिए जैसे कि आपको इंजन आगे लग रहा है, उसके बाद इंजन, फिर इसके बाद जनरल, फिर एस सेवन, फिर एस सिक्स, ऐसे ऐसे करके आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपका जितना भी, भी रहेगा एस सिक्स एस फोर उस पर कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको सीट नंबर आ जाएगा, आपका सीट किधर वाला है, कौन सा है, मिडल है, अपर है, लोअर है, किधर का है, पूरा डिटेल यहाँ पे पता चल जाएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like, subscribe, share and comment जरूर करिएगा। अगर मेरे चैनल पे 200-300 व्यूज आ रहा है, उसमें से अगर हमको सौ दस बीस पचास लोग भी कर देंगे सब्सक्राइब तो बहुत ही मेहरबानी होगी। आप लोग सपोर्ट करिए। Thank you for watching.